दोस्तों, Black Mamba अपने जहरीले बाइट के कारण अफ्रीका का सबसे खतरनाक सांप है। बिना उपचार के मृत्यु दर सौ प्रतिशत तक है, यानी इसके काटने से बिना ट्रीटमेंट के सौ परसेंट मौत ही आनी है। अफ्रीकी कॉन्टिनेंट्स पर हत्यारों की कमी नहीं है, लेकिन Black Mamba को हत्यारों का हत्यारा कहा जाता है। अगर आंकड़ों में बात करें तो दोस्तों, हर साल लगभग बीस हजार लोग Black Mamba के काटने से मर जाते हैं। दक्षिण अफ्रीका मूल निवासियों को कई पीढ़ियों से इस नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। Black Mamba इलापेडे परिवार से है। इस परिवार में अत्यधिक विषैले सांपों की श्रृंखला है। दोस्तों, Black Mamba बर्ताव में शर्मीले जरूर है, लेकिन सामने खतरा हो तो आक्रामक बन जाते हैं। behavior कुछ इस तरह होता है, अगर कोई इन पर अटैक करता है तो सांप पीछे झुककर हमला करने से पहले खुले काले मुंह और थोड़ी फैली हुई चपटी गर्दन के साथ धमकी दे देता है। इसके खतरनाक होने का दोस्तों यही एक कारण नहीं है। Black Mamba के काटने से कोई सूजन या दर्द नहीं होता, लेकिन मौत लगभग तय होती है। दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप किंग कोबरा और Black Mamba के बीच सामना कर दिया जाए तो कोबरा अपने आकार और ताकत का फायदा उठाते हुए इस लड़ाई को जीत लेगा और अंततः Black Mamba को खा जाएगा। किंग कोबरा के बाद Black Mamba दुनिया का दूसरा सबसे लंबा जहरीला सांप है। Black Mamba दुनिया का सबसे तेज चलने वाला सांप है, जिसकी तेईस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार हैरान कर देने वाली है। दोस्तों, अपने दुर्भाग्य से Black Mamba लगभग सात मील प्रति घंटे की गति से आगे बढ़ सकता है और बहुत तेज गति से हमला कर सकता है। इसका मतलब है कि सांप उतनी ही तेज गति से चलता है जितनी तेज गति से औसत आदमी जॉगिंग करता है। Black Mamba किसी भी व्यक्ति को मारने के लिए गति से उसका पीछा करेगा। ऐसे समय में किसी भी इंसान को अपने आप को बचाने के लिए काफी कम समय मिलेगा। अगर बचने के लिए आप पानी में कूदना चाहे तो रुकिए, क्योंकि Black Mamba तैरने भी माहिर होते हैं, वे पानी में भी आसानी से चल सकेंगे। Black Mamba एक ऐसा स्राव छोड़ता है जिसकी महक किचन में बनी करी के जैसी होती है। इसीलिए दोस्तों, यदि आप घर पहुंचते हैं और करी की तेज गंध आती है तो रात के खाने के मेनू को नहीं, अपने आसपास Black Mamba को ढूंढिए और इनसे बचिए। अब तक का सबसे लंबा Black Mamba कुल चौदह फीट नौ इंच लंबा है। इस सांप की शारीरिक बनावट की बात करें तो इसकी पूंछ इसकी कुल लंबाई की लगभग दो तिहाई हिस्सा होती है। इस दुनिया में दोस्तों हर एक शिकारी का एक शिकारी भी होता है। यही बात Black Mamba को भी लागू है। ब्राउन Snake ईगल इसका प्राकृतिक शिकारी है। ब्राउन Snake ईगल के नज़र में आने के बाद इनका बचना लगभग नामुमकिन बन जाता है।
दोस्तों, दुनिया भर के विषैले सांपों की सीरीज में आज हमने आपको Black Mamba के बारे में समझाया। आगे इस सीरीज में हम आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आएंगे। देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। कुछ नया और इन्फॉर्मेटिव जानने को मिला हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।